बहुत कमी है शहर में, एक ढूंढेंगे दस मिलती है। और क्या है, मेरे ऊपर आचार संहिता परमानेंट लगी रहती है।
अच्छा।
क्योंकि मैं परमानेंट मंत्री हूँ, मेरी सीट कोई नहीं हिला सकता।
नमस्कार, आप देख रहे हैं chhattisgarh tak, मैं हूं आपके साथ अजय सोनी। छत्तीसगढ़ में भाजपा की सरकार है और जो चर्चा चल रही है कि छत्तीसगढ़ में जो मंत्रियों का बंटवारा हुआ है संभाग वाइज जातिगत समीकरण के हिसाब से, तो अब उस पर चर्चा चल रही है। बात रायपुर संभाग की बात करें तो रायपुर संभाग में भाजपा ने बारह सीटें जीती है, जबकि रायपुर जिले की सातों सीटों पर भाजपा ने कब्जा किया। और मंत्रिमंडल में हिस्सेदारी की बात करें तो रायपुर संभाग में टोटल बीस सीटें आती हैं, बीस सीटों पर बारह पे जीत हासिल की है। और मंत्रिमंडल में बात करें तो दो लोगों को मंत्रिमंडल में शामिल किया गया है। उसको लेकर रायपुर वासी क्या कहते हैं, रायपुर संभाग की जनता क्या कहती है, उस पर हमने chhattisgarh tak की लगाई है चौपाल और जानेंगे कि रायपुर की जो भागीदारी मिली है छत्तीसगढ़ सरकार में, उसको लेकर वो कैसे देखते हैं। रायपुर में आ, सर, भाजपा की सरकार छत्तीसगढ़ में बन गई, मंत्रिमंडल को लेकर इंतजार चल रहा था, मंत्रिमंडल में गठन भी हो गया। रायपुर के जो प्रतिनिधित्व मिला है मंत्रिमंडल में, उसको लेकर क्या सोचते हैं आप रायपुर के हैं?
वही इनका जो क्राइटेरिया है तेरह तेरह सीट तेरह सीट तेरह मंत्री बनाने का, उसके हिसाब से सब सब संभाग के एक एक दो दो लेने का है। जैसे सरगुजा संभाग से ज़्यादा लोग जीते हैं तो ज़्यादा ज़्यादा प्रतिनिधित्व मिला है, बस्तर से ज़्यादा लोग जीते हैं उनको ज़्यादा प्रतिनिधित्व मिला है। और क्योंकि पिछली बार यहाँ से दो दो तीन तीन मंत्री रह चुके हैं रायपुर जिले से, पिछले पंद्रह साल में लोग ने काम भी किए हैं और रहे हैं, तो इस बार यहाँ प्रतिनिधित्व कम कम दिए हैं। बृजमोहन जी सीनियर लीडर हैं यहाँ के, सबसे पुराने लीडर हैं और आठ बार जीत के भी आए हैं और मतलब पूरे छत्तीसगढ़ में सबसे ज़्यादा वोटों से लीड किए हैं, तो उनका बनता ही था।
तो वो Ajay Chandrakar भी जीत के आए कवर्धा से, वो भी बड़े चेहरे हैं। उसके बाद Rajesh Munat भी जीत कर आए, उसके बाद नए चेहरे भी जीत कर आए। तो क्या और भी लोगों को जगह मिलने मिलनी चाहिए थी?
नहीं, बताया ना आपको, तेरह का क्राइटेरिया है अपना, तो तेरह में तो सबको सबको खुश करोगे ना भाई।
तो सबसे ज्यादा सीनियर में बृजमोहन जी थे, इसीलिए उनको लेना ठीक है।
हाँ हाँ, नहीं सीनियर की बात नहीं भैया, अब उन लोग कैसा मैंडेट करते हैं, कैसा वो करते हैं, उन लोगों ने अपना करके कर लिया। लेकिन ये है कि एक भी दिए तो ठीक है रायपुर शहर के लिए।
एक है।
हाँ एक ठीक है, क्योंकि बाकी सब बाकी दूसरे जिलों में भी तो लोगों को प्रतिनिधित्व दोगे, हर बार एक ही आदमी को थोड़ी घसते रहोगे कि पुराना है तो उसको दो, नए को चांस नहीं दोगे।
मैं तो फिर तो बृजमोहन जी को तो बहुत बार खींच दिए।
हाँ नहीं ठीक है, वो, वो उनसे उनका कद देखिए आप, कद देखिए, कद कद के हिसाब से दिए।
अच्छा, कद कद के हिसाब से बिल्कुल ठीक, कद के हिसाब से जजमेंट।
हाँ कद उनका बड़ा है, बाकी लोग
रा, रायपुर संभाग में बीस, पिछले बार दुर्ग संभाग में मुख्यमंत्री समेत छह मंत्री थे। तो अब जिस तरह से भागीदारी की बात आई तो वो भागीदारी के हिसाब से देखेंगे फिट नहीं बैठता है। दुर्ग में अकेले मुख्यमंत्री समेत छह दे दिए। अब रायपुर में बात करें, एक रायपुर को और एक बलौदा बाजार में चला गया, तो और मिलनी चाहिए थी।
और मिलनी चाहिए थी। रायपुर जिले की उपेक्षा हुई है और हमारे श्री सम्मानीय श्री बृजमोहन जी की भी उपेक्षा हुई। उनको मंत्रिमंडल में बड़ा स्थान मिलना चाहिए था, जो उनको नहीं मिला है। आज आठ बार के विधायक है तो उनकी उपेक्षा हुई है। और रायपुर जिले में हमारे Rajesh Munat जी को भी कुछ मंत्रिमंडल में स्थान मिलना चाहिए था।
पोर्टफोलियो में बात करें तो बृजमोहन जी गृह मंत्रालय भी पहले संभाल चुके हैं, लोक निर्माण विभाग संभाल चुके हैं।
हाँ।
उसके बाद ऐसा कहा जाता है कि रमन सिंह से जब ट्यूनिंग थोड़ी सी बिगड़ी तो उनको पर कतरने के लिए कृषि मंत्रालय दे दिया, लेकिन उन्होंने काम करके कृषि मंत्रालय को भी अप ले गए, लेकिन अब उनको दिया है स्कूल शिक्षा।
हाँ। हाँ, उनको भी ऊपर ले जाएंगे, उनको जो भी जिम्मेदारी सौंपा जाएगा वो अच्छे से जिम्मेदारी निभाएंगे। लेकिन हमारे हिसाब से उनको बड़ा पद मिलना था जो नहीं मिला है उनको। जिस टाइप से उन्होंने रायपुर छत्तीसगढ़ में सबसे सर्वाधिक मतों से जीत हासिल की है, उस हिसाब से बृजमोहन की उपेक्षा हुई है, ये अपने को लग रहा है।
और कौन लगता है कि रायपुर संभाग में बड़े चेहरे नहीं, आप को बड़े चेहरों में आप किनको किनको जानते हैं ये बताइए पहले, रायपुर से किसको किसको जानते हैं?
नहीं, मैं बोल ही नहीं पाऊंगा सर। बड़े चेहरे में बीजेपी के Rajesh Munat जी है जैसे,
हाँ हाँ,
और Ajay Chandrakar है, Ajay Chandrakar जी है।
Ajay Chandrakar आप ही के संभाग से हो गए है ना, तो क्या
हाँ, इन लोगों को तो पहले पंद्रह साल रह चुके हैं ना साहब इन लोग तो, अब नए को भी तो चेहरा देना, जैसे नए युवक लोग भी आए उनको भी तो मिलना चाहिए ना।
तो अगर बीस सीटों वाली रायपुर संभाग में अगर दो चेहरों को मंत्री बनाया है तो लगता है कि ठीक बैलेंस है?
ठीक है सर, बिल्कुल ठीक है, बैलेंस बैलेंस है बराबर।
ठीक बैलेंस है। और भी हमारे साथ हैं। पिछले बार आ, हमने देखा आप भाई साहब, अरे आइए कुछ तो बताइए हम आइए।
नहीं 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 नहीं
देखिए मैं आपसे बस सिंपल से पूछूंगा, पिछले बार दुर्ग में आ, से संभाग से ही मुख्यमंत्री आए भूपेश बघेल, उन्होंने भरपूर मंत्रालयों का जिम्मा दिया दुर्ग संभाग के विधायकों को। सरगुजा संभाग की बात करें, इस बार सरगुजा संभाग पिछले बार भी मांग रहा था कि मुख्यमंत्री सरगुजा संभाग से मिलना चाहिए, अंततः नहीं मिला। और इस बार सरगुजा ने चौदह सीटें फिर से भाजपा को दे दी जो पिछले बार कांग्रेस को मिली थी। भाजपा ने वहां से सीएम बना दिया, उसके बाद तीन मंत्री वहां से बनाए। तो क्या लगता है कि कांग्रेस के हिसाब से ही वहां पे किया या लगता है कि सरगुजा का हक था वो दिया है?
सरगुजा का हक था क्योंकि चौदह की चौदह सीटें वहाँ से बीजेपी को मिली है, इस वजह से सरगुजा का हक था।
देखिए आप रायपुर बैठ के अगर ये बात बोल रहे हैं कि सरगुजा वालों ने चौदह दिया तो सरगुजा का हक था, पर रायपुर से सभी चीज़ें संचालित होती है तो आप कह सकते हैं मुख्यमंत्री भी सरगुजा के, तीन मंत्री भी वहाँ के हो गए, सिर्फ दो मंत्री बच गए रायपुर में।
नहीं, रायपुर में एक मंत्री पद और मिलना चाहिए था, मुझे ऐसा लगता है Rajesh Munat जी को मिलना चाहिए था, क्योंकि लास्ट लास्ट टाइम उन्होंने पंद्रह साल पीडब्ल्यू मंत्रालय में बहुत अच्छा काम किया। पूरे प्रदेश में, पर्टिकुलर रायपुर में जो डेवलपमेंट उनके कार्यकाल में हुआ वो आज वो उसके बाद देखने को नहीं मिला। तो मुझे ऐसा लगता है कि पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट या जो भी उचित डिपार्टमेंट Rajesh Munat जी को एक मंत्री पद और रायपुर से मिलना चाहिए था।
और रायपुर की बात करें तो हम लोग पिछले पाँच सालों में सुनता रहे सुनते रहे कि रायपुर गड्ढापुर हो गया, रायपुर में विकास के नाम पे कोई चीज़ें नहीं हुई हैं। तो क्या लगता है कि रायपुर से जो मंत्री तो बना दिए हैं, ठीक है संभाग से दो मंत्रालय, लेकिन उनके जो विभाग हैं वो कहीं भी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट से जुड़े हुए नहीं। तो क्या लगता है कि फिर से रायपुर वो विकास से थोड़ा पीछे चला गया, खास रायपुर की बात करें तो?
भाई रायपुर से नहीं बना मंत्री तो बाकी दूसरी जगह से मंत्री बने और रायपुर का डेवलपमेंट करेंगे।
जैसे कि पिछली बार भी अब रायपुर का डेवलपमेंट Rajesh Munat जी ने बहुत अच्छे से किया था।
नहीं नहीं, पिछली बार पांच सालों में लेकिन रायपुर की उपेक्षा हुई, काफी आरोप लगा कि गड्ढापुर हो गए, विकास के नाम पे कोई भी काम नहीं हुए, जबकि नगर निगम में काफी फंड होता है लेकिन रायपुर में दिखा नहीं।
हाँ, हुई।
तो वही मैं बोल रहा हूँ कि जैसा भाई साहब ने कहा कि उनको जो पोर्टफोलियो दिए हैं, विभाग दिए गए हैं, वो कमजोर पोर्टफोलियो दिए हैं, कंस्ट्रक्शन से जुड़ा या जिससे विकास की गाथा लिखी जाती है, पीडब्ल्यूडी, जल संसाधन, पीएचई, जो भी नगरीय निकाय प्रशासन की बात होती है, वो विभाग ना देकर स्कूल शिक्षा के जिम्मा दिए गए। तो क्या लगता है कि उससे रायपुर में फर्क पड़ेगा?
नहीं, रायपुर में क्या फर्क पड़ेगा भाई? छत्तीसगढ़ से मंत्री बनाए अपन ने तो छत्तीसगढ़ का पूरा काम करना है उनको। उनको खड़े एक, एक शहर को थोड़ी देखना है कि तुम भिलाई के हो तो भिलाई को देखोगे, दुर्ग के दुर्ग को देखोगे। भाई तुमको छत्तीसगढ़ का हाँ हाँ पिछले शासन में काम हुआ, ऐसा नहीं हुआ कि जितना होना चाहिए उतना नहीं हुआ है, कम हुआ है लेकिन हुआ है काम।
पिछले शासन में ऐसा हुआ, लेकिन
रोड
आप आ, आप कैसे देखते हैं रायपुर में? आप रायपुर के ही हैं ना, और विकास की बात करें तो पिछले की तुलना में अभी की तुलना में नई सरकार बनी है और उनमें दो मंत्रियों को शामिल किया गया। क्या लगता है कि जो कमियां पाँच साल में रही हैं वो इस पाँच साल में बुरी हो जाएंगी?
पाँच साल में बिल्कुल पूरी हो जाएगी।
कौन कौन सी कमियां दिखी बताइए?
अरे बहुत कमियां शहर में, एक ढूंढेंगे दस मिलती है। हाँ, यहाँ कमियाँ, हाँ हाँ बिल्कुल आगे साहब।
और आगे आइए, और आगे आइए। हाँ, अभी आप बोल रहे थे मैं बोल नहीं पाऊंगा, इतना अच्छा बोल रहे हैं।
नहीं, थोड़ा बहुत तो बोल लेता हूँ साहब।
नहीं, अभी जमाना आ गई ना।
क्या है, नहीं एक्चुअल क्या है, मेरे ऊपर आचार संहिता परमानेंट लगी रहती है, क्योंकि मैं परमानेंट मंत्री हूँ, मेरी सीट कोई नहीं हिला सकता।
अच्छा, किस कारण से आचार संहिता लगा रखते हैं आप?
जी खानदानी पीढ़ी दर पीढ़ी मंत्री हूँ भाई।
इनको मंत्री ही बोला जाता है, मोहन
हाँ, हमारे को उसी
अच्छा, ना
मंत्री,
नाम से,
नाम से ही मंत्री बोला जाता
नाम से ही
हाँ उसी
है।
मंत्री है ये।
चलिए, तो फिर तो आप ज्यादा बताइए, मंत्री होने के मंत्री होने के नाते आप ये
इसलिए मैं बिना विभाग बता सकते ना,
ये बिना विभाग वाले मंत्री हैं,
बताइए कौन कौन से काम बिना विभाग के बिना विभाग के मंत्री हैं आप, विभाग मिलता तो कौन कौन से काम ज्यादा अच्छा होना चाहिए, कौन से विभाग मिलना चाहिए,
विभाग के विभाग मिलता तो हम तो पूरा रायपुर का तख्ता बदल देते साहब। बहुत कमियां हैं रायपुर में। एक तो जैसे रोड में जाएंगे इतना ब्रेकर लगा दिए, क्या बताए, बहुत तकलीफें होती है।
जैसे कुछ बताइए।
और ये ऑटो वाले तो भर दिए पूरे के पूरे, ऐसा चलाते पीछे वाले को तो देखते ही नहीं है, बच गया तो सबसे
नहीं, सबसे बड़ी तकलीफ ट्रैफिक।
एक एक मिनट,
बड़ी तकलीफ ट्रैफिक की है।
अच्छा, ट्रैफिक के बाद निश्चित रूप से, बट पिछली पांच सरकार में जब कांग्रेस की सरकार थी, जाते जाते ये क्या कि खूब भूमि पूजन हो गए, ये फ्लाईओवर बनेंगे, यहाँ से ओवरब्रिज बन जाएगा, ट्रैफिक डाइवर्ट कर दिए जाएंगे, बट अभी सुनने में आया सरकार बनने का तो उन सारी चीज़ों पे ब्रेक लगा दिया। तो कौन कौन सी चीज़ें लगता है कि काम होना चाहिए,
ब्रेक एक टेम, ब्रेक टेम्परेरी लगा है, फिर सब चीज़ों को रिव्यू किया जाएगा, सारे प्लानों को रिव्यू किया जाएगा, उसके बाद जो सही होगा उसके हिसाब से फिर वर्क किया जाएगा।
जो सही है
कौन से काम लगता है कि जो मंत्री बने हैं उनको सबसे पहले रायपुर में कौन से काम करने चाहिए अभी?
सबसे पहले तो ट्रैफिक पे काम करना चाहिए, जो बहुत तकलीफ है आज की डेट में, बहुत जगह अभी भी रोडें नहीं बनी है, रोड का काम करना चाहिए। तो मुझे लगता है ये सब
वो जो अंडरग्राउंड खंबे लगे वो गलत तरीके से लगे हुए बिल्कुल बिजली के।
हाँ, क्या कौन से और कौन से काम, थोड़ा तार को छुड़ाएंगे?
धूल धूल मुक्त बोलो, धूल मुक्त रायपुर में धूल मुक्त करना है।
जो एक पहचान थी रायपुर की धूल मुक्त, वो अब
हाँ, धूल मुक्त
साहब जो भी अभी अंडरग्राउंड बिजली का काम हुआ है ना, जो खंबे लगे हुए हैं वो एक साइकिल या उससे ना पूरे के पूरे बैंड हो रहे हैं, उसमें रिस्क बहुत रहेगी अभी। जैसे सदर बाजार में लगे, अभी मालवीय रोड में लगे, बीच बीच में लगे, पाँच पाँच फीट रोड छोटी हो गई दोनों साइड से।
थोड़ी होगी ना।
हाँ,
उसका क्या सोल्यूशन हो सकता है?
उसको बराबर करना चाहिए ना। एक्चुअल में अंडरग्राउंड मतलब अंडरग्राउंड होना चाहिए, वो बाहर थोड़ी लगता है खंबा कहीं पर भी।
निकाल दी बाहर।
हाँ, पूरा बाहर निकाल दिए और एकदम पतले पतले उसमें राड में खड़े कर दिए, इतने हैवी हैवी। और अगर साइकिल या कोई भी गाड़ी रिवर्स करेगा वो तो चले जाएगा।
मेट्रो में सब अंडरग्राउंड
सब अंडरग्राउंड रहते हैं, बॉक्स दिख रहे हैं वो रोड में, और रोड में दिख रहे हैं ना, गाड़ी खड़ी करने में ऑलरेडी इतनी छोटी छोटी रोडें हैं शहर की, और वो छो, छोटी जगह हो गई बिल्कुल।
पूरे पूरे शहर में खाली बॉक्स ही दिख रहे पूरे हर दुकानों में दस दस फुट बॉक्स।
मैं एक और याद दिलाना चाहूँगा, जब अपन पिछली बार चर्चा कर रहे थे रायपुर की समस्या को लेकर, कानून व्यवस्था सबसे बड़ी समस्या थी। रायपुर में बोलते थे कानून व्यवस्था राजधानी में चरमरा गई है। गृह मंत्री की बात करें तो पड़ोसी जिले से, दुर्ग जिले से बने हैं, क्या लगता है कानून व्यवस्था सुधरेगी आपके हिसाब से? भाई साहब वो मौन व्रत में, क्या लगता है कानून व्यवस्था को लेकर भी बातें होती थी?
नहीं, अब ऐसा लगता है कि कानून व्यवस्था सुधरेगी। और रायपुर में जो मुख्य समस्या है वो ट्रैफिक है, और ये जो ऑटो की भरमार हो गई उसको लिमिट लिमिट करना चाहिए। जो ऑटो वाले जिस टाइप से चला ही रहे हैं, मतलब लोगों को बहुत जान संसद में ले आते हैं, उनको कोई ट्रैफिक सेंस नहीं है।
जैसे मंत्रिमंडल की हम बात कर रहे थे, दो मंत्रियों का जिम्मा मिला है रायपुर संभाग से, बाकी मंत्री सरगुजा, बस्तर, अन्य जो संभागों से आते हैं। तो क्या लगता है कि सारे मंत्रियों को एक बार रायपुर के, रायपुर राजधानी होने के नाते उन मंत्रियों को भी राजधानी के हिसाब से सबसे पहले अपने क्षेत्र के साथ साथ रायपुर को भी प्रमुखता देनी चाहिए?
रायपुर शहर, रायपुर जिले को पूरी प्रमुखता देनी चाहिए। रायपुर में राजधानी है और राजधानी में जिस टाइप से मतलब ट्रैफिक व्यवस्था है, धूल इतनी हो गई, मतलब आदमी परेशान हो चुका है इन पाँच सालों में, इन पाँच सालों में परेशान हो चुका है। तो हम तो भाजपा से यही अनुरोध करते हैं
तो नगरी पर ये जो बता रहे हैं नगरीय प्रशासन जिम्मा मिला है अरुण साव जी को तो और पड़ोसी जिला है, तो क्या लगता है ध्यान देंगे रायपुर में?
जी, हाँ, रायपुर को ध्यान देंगे। रायपुर राजधानी है और देना भी चाहिए मेरे हिसाब से,
तो क्या लगता है कि अब एक मंत्रिमंडल में एक पद बच गया है, जानकारी होगा है ना, तेरह होने चाहिए थे, बारह हैं सीएम मिलाकर, एक पद खाली है। क्या लगता है कि रायपुर संभाग के हिस्से में आना चाहिए वो?
आना चाहिए। हमारे हिसाब से Rajesh Munat जी को मिलना चाहिए, क्योंकि उन्होंने जो पाँच साल में विकास किया है वो मेरे ख्याल से जिले में कहीं पर इतना विकास नहीं हुआ जो रायपुर शहर में राके Rajesh Munat जी के एरिया में हुआ है।
कार्यकाल में जो
बताइए, एक पद जो खाली है किसको मिलना चाहिए?
निश्चित Rajesh Munat जी को मिलना चाहिए और उनको पीडब्ल्यू डिपार्टमेंट ही मिलना चाहिए, ताकि पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर और जो डेवलपमेंट, एक चौमुखी विकास जो होना चाहिए रायपुर का, छत्तीसगढ़ का, वो उनके कार्यकाल में मुझे लगता है कि अच्छे से हो सकता है।
तो ये आज हमने बात चौपाल लगाई chhattisgarh tak की रायपुर में, और रायपुर की जनता का कहना है कि निश्चित रूप से संभाग को दो मंत्री मिले हैं, लेकिन एक जो अभी रिक्त बचा है उस पर ये प्रबल दावेदारी रायपुर के लिए कर रहे हैं और उसके लिए एक नाम को भी मुखरता से ले रहे हैं कि इस व्यक्ति को इस सरकार में मंत्रालय का जिम्मा मिलना चाहिए, क्योंकि इनका कहना है कि उनके कार्यकाल में रायपुर में जो इंफ्रास्ट्रक्चर के काम हुए थे, डेवलपमेंट के काम हुए थे, वो अधिक हुए थे। फिलहाल देखना होगा कि जो एक मंत्री का पद रिक्त किया गया है उस रिक्त को किस संभाग से या किस जिले से भरा जाएगा। सहयोगी साहिल के साथ अजय सोनी, रायपुर, chhattisgarh tak.